Hello my dear friends, welcome again. कैसे हैं आप सब? कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे हम अपने भाग्यांक से, हम अपने भाग्यांक से कैसे हम अपनी लाइफ को पॉजिटिव बना सकते हैं, कैसे हम नेगेटिविटी दूर कर सकते हैं, अपनी लाइफ को हैप्पी बना सकते हैं, पॉजिटिव बना सकते हैं, पैसा अट्रैक्ट कर सकते हैं और जो भी हम लाइफ में पाना चाहते हैं वो पा सकते हैं। हमारी डेट ऑफ बर्थ में बहुत सारी चीज़ें छुपी होती हैं, बहुत सारे रहस्य छुपे होते हैं जिनको हम इग्नोर करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं। लेकिन अगर हम अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपने जन्म का महीना और साल इनको कैलकुलेट करके, जो इनको टोटल करके जो भाग्यांक आएगा उससे रिलेटेड ग्रह को अगर हम खुश रखेंगे, प्रसन्न रखेंगे तो वो हमें लाइफ में सारी चीज़ें देगा। सक्सेस मिलेगी, ग्रोथ मिलेगी, प्रॉस्पेरिटी मिलेगी, वेल्थ मिलेगी, हेल्थ मिलेगी, सब कुछ मिलेगा। कल मैंने आपको बताया था कल की वीडियो में भाग्यांक एक से लेके सात तक उन लोगों को क्या-क्या करना चाहिए अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। आज मैं आपको बताऊंगी भाग्यांक आठ और भाग्यांक नौ वालों को क्या करना चाहिए, उनके भाग्यांक के स्वामी ग्रह कौन होते हैं और उनको अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, ग्रोथ के लिए, प्रॉस्पेरिटी के लिए क्या-क्या उपाय करने चाहिए। तो और कल की वीडियो में मैंने आपको भाग्यांक कैलकुलेट करना सिखाया था कि कैसे कैलकुलेट करना है, अपने जन्म की तारीख, महीना और साल, इन सबको टोटल करना है। लास्ट में जो वन डिजिट आएगी वो है आपका भाग्यांक। तो आज मैं बताऊंगी आपको भाग्यांक आठ वालों के लिए। अगर आपका भाग्यांक आठ है तो आपने क्या करना है, आपकी लाइफ में शनि ग्रह का बहुत प्रभाव होता है। आठ अंक शनि ग्रह का होता है, तो भाग्यांक आठ वालों पर शनि ग्रह का बहुत प्रभाव होता है और जीवन भर रहता है। तो जितना आप शनि ग्रह को खुश रखेंगे, शनि देव को प्रसन्न रखेंगे, उतना ही जीवन में आपको तरक्की मिलेगी, ग्रोथ मिलेगी। अब आपने ये करना कैसे है, सबसे पहले तो आपने क्या करना है, हर सैटरडे को काली गाय को आपने रोटी खिलानी है। ध्यान रहे कि क्योंकि ये शनि देव से रिलेटेड, शनि ग्रह से रिलेटेड उपाय है, तो गाय काली ही होनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा आपने क्या करना है, काले कुत्तों को बिस्किट वगैरह कुछ ना कुछ खिलाते रहें रेगुलरली, ठीक है। ये भी बहुत अच्छा होगा, इससे भी शनिदेव बहुत प्रसन्न होते हैं, आगे बढ़ने में बहुत हेल्प मिलेगी आपको। और अगर किसी की कुंडली में शनि ग्रह अच्छे नहीं हैं, बुरे प्रभाव दे रहे हैं, तो वो भी शांत हो जाएंगे और आपको अच्छे फल देने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा आपने क्या करना है, ओम शन शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करना है डेली शनिवार से स्टार्ट करके। ओम शन शनिश्चराय नमः, ठीक है। बहुत ज़्यादा चमत्कारी मंत्र है ये, इसको करने से शनिदेव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और जीवन में तरक्की देते हैं, आपको ग्रोथ मिलेगी, करियर वाइज भी, हर, हर चीज़ में सुख समृद्धि मिलेगी, वेल्थ प्रॉस्पेरिटी मिलेगी। इसके अलावा आपने क्या करना है, भगवान शिव का रुद्राभिषेक करना है। तो भगवान शिव का रुद्राभिषेक करेंगे तो शनिदेव बहुत प्रसन्न होंगे, बहुत जल्दी प्रसन्न होंगे, सारी मनोकामनाएं पूरी करेंगे।
आप मंदिर में जाके जो वहाँ पंडित जी होते हैं उनसे पूछ सकते हैं कि कैसे रुद्राभिषेक करना है, वो आपको सारा डिटेल में बता देंगे। तो ये ज़रूर करिए ये सारी चीज़ें, इतना ही बहुत है मूलांक भाग्यांक आठ वालों के लिए, अपने स्वामी ग्रह को खुश करने के लिए, ठीक है। अब मैं बताती हूँ भाग्यांक नौ वालों के लिए। अगर आपका भाग्यांक नौ है तो आपके जीवन में मंगल ग्रह का बहुत प्रभाव रहेगा, हमेशा रहेगा। आपका जीवन मंगल ग्रह से प्रभावित रहेगा। इसलिए भाग्यांक आठ, भाग्यांक नौ वालों को ये देखा गया है कि थोड़ा गुस्से में रहते हैं या थोड़ा सा उनको ये रहता है कि जो मैंने बोला वही ठीक है, अपनी बात मनवाना चाहते हैं, थोड़ा अग्रेसिव नेचर के होते हैं, क्योंकि उनके जीवन में मंगल ग्रह का प्रभाव होता है, इसकी वजह से उनका नेचर ऐसा हो जाता है। तो आपने क्या करना है कि मंगल ग्रह आपसे प्रसन्न रहे, आपने ये करना है कि आपने हर ट्यूसडे को लाल चीज़ों का, लाल वस्तुओं का दान करना है। जैसे आप लाल मसूर की दाल दान कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आपने लाल वस्त्र दान कर सकते हो। आप हर ट्यूसडे को आप कुत्तों को बिस्किट वगैरह खिलाओ, बहुत अच्छा होगा। हर मंगलवार को कुत्तों को आप कुछ ना कुछ खिलाते रहोगे तो बहुत अच्छा होगा, मंगल ग्रह इससे शांत रहते हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, हर ट्यूसडे और हर सैटरडे को सुंदरकांड का पाठ कर सकते हो। इस, इससे भी बहुत अच्छा होगा, आपके मंगल ग्रह शांत रहेंगे, आपके फेवर में रहेंगे, आपको लाइफ में तरक्की मिलेगी, वेल्थ मिलेगी, प्रॉस्पेरिटी मिलेगी। इसके अलावा आपने मंत्र जाप कौन सा करना है मंगल ग्रह को प्रसन्न करने के लिए, ओम अंग अंगारकाय नमः, ओम अंग अंगारकाय नमः। बहुत अच्छा मंत्र जाप है ये। इससे देखना कितनी जल्दी आपको लाइफ में चेंजेस नज़र आएंगे, पॉजिटिविटी आएगी, नेगेटिविटी दूर हो जाएगी, लगने लगेगा आपको कि सारे काम बन रहे हैं, जो भी काम अटके हुए थे बहुत टाइम से, मनोकामनाएं पूरी होंगी। हनुमान जी की पूजा करें आप ज़्यादा से ज़्यादा, तो आपके मंगल ग्रह बहुत आपसे प्रसन्न रहेंगे और सारी चीज़ें देंगे जो भी आप लाइफ में पाना चाहते हैं, हेल्थ, वेल्थ, प्रॉस्पेरिटी, मनी, कुछ भी जो भी आप पाना चाहते हैं, सुख समृद्धि वगैरह सब कुछ मिलेगा। तो ये थी आज की वीडियो, I hope आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।